अगर आपकी कुंडली के एकादश भाव यानी 11th house में राहु ग्रह बैठे हैं तो ऐसी परिस्थितियों में दर्शकों यह बात आप पर अप्लाई तो होती है कि जहां चाहते हैं वहां राह मिल जाती है, यानी जहां चाहा वहां राह। लेकिन इसे सही से समझने के लिए यह देखिए कि चाहते क्या हैं और जो चाहते हैं वो होता क्या है और उसे पाने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है, क्योंकि एकादश भाव में राहु इतनी आसानी से राह यानी रास्ता नहीं देने वाले, और जो चाहा अगर वो राह मिल भी गई तो क्या ध्यान रखना चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं जो मिल जाए वो भी हाथ से छीन लेंगे। इन्हीं सब बातों के बारे में आज बहुत विस्तार से जानकारी दूंगा जिस व्यक्ति के एकादश भाव में राहु है कि एक्चुअली उन्हें क्या ध्यान रखना चाहिए या जीवन की किन परिस्थितियों में किस तरह से निर्णय लेने में ये राहु उन्हें साथ देगा। मैं astrologer Shailesh Jain आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, अगर आपका 11th house में कुंडली के राहु बैठे हैं, इसका मतलब जैसा कि मैं हमेशा शुरू करता हूं तो बचपन से ही शुरू करूंगा, तो यानी बचपन से ही राहु यहां बैठकर आपकी ज़िंदगी में आपको बहुत ही ज़्यादा, सही कह रहा हूं, बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस बनाते हैं। यानी एक बात तो मन में स्थिरता के साथ रहती है, हमें कुछ बड़ा करना है, कुछ बहुत बड़ा करने के लिए ही हम इस दुनिया में आए हैं। ऐसी मन में स्थिति एकादश भाव में यानी 11th house में बैठे राहु देते हैं। इसी के कारण बचपन से ही आपका किसी एक जगह पर मन नहीं लगता, क्योंकि आपको जब अलग-अलग दिशाओं में कुछ करके देखेंगे तभी तो लगेगा कि हमें क्या करना है, क्योंकि बस इच्छा होती है, चाह होती है कि कुछ बड़ा करना है। यही कारण भी है कि कई बार मन में एक जिद आ जाती है, पर ध्यान रखना, मैंने मन में कहा है जिद, व्यवहार में नहीं कहा, क्योंकि आप व्यवहार में तो छुपा लेते हैं अपनी जिद को बचपन के अंदर, पर मन में उस जिद को बनाए रखते हैं। इसी कारणवश दर्शकों, ऐसा हो सकता है कि 11th house में बैठा हुआ राहु आपको बचपन में पढ़ाई यानी क्वालिफिकेशंस में थोड़ी दिक्कत पैदा कर दे। कहने का तात्पर्य, अपनी पढ़ाई को पूरा करने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़े, समय थोड़ा अधिक लग जाए, या फिर बहुत हाई लेवल की पढ़ाई करने में दिक्कतें बहुत ज़्यादा आएँ। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि हम एजुकेटेड नहीं हैं? दर्शकों, यहाँ पर क्वालिफिकेशन रुक सकती है पर आपकी क्वालिटी नहीं।
एकादश भाव में राहु पढ़ाई कम दे सकता है, लेकिन एक्सपीरियंस जो आपको देगा वो किसी और व्यक्ति से कहीं ज़्यादा अधिक होगा, चाहे उसी विषय में हो जिस विषय में कोई और व्यक्ति पढ़ाई लिखाई करके आ रहा है। कहने का मतलब एकादश भाव का राहु किसी भी तरह की कमी नहीं छोड़ता आपके अनुभव में, आपके नॉलेज में, आपके एक्सपीरियंस में। इसी कारण कह रहा हूँ, जिन विद्यार्थियों की अगर थोड़ी पढ़ाई कम रह गई है और उनके 11th house में राहु हैं, तो मायूस मत होइए, आपके 11th house में राहु बहुत कुछ चमत्कार कर सकते हैं, पर थोड़ा सा ध्यान आपको भी रखना पड़ेगा। जैसे कि सबसे पहला ध्यान तो पढ़ाई के लिए मैंने आपको बोला ही है, परंतु उसी समय में जिस समय पढ़ाई का समय होता है, एजुकेशन और क्वालिफिकेशन का समय होता है, एकादश भाव के राहु एक चीज़ और अड़ा देते हैं लाइफ में, और वह होता है लव अफेयर। बिल्कुल किंतु परंतु लगाए बिना कह रहा हूँ, यानी रिलेशनशिप, प्रेम संबंध, प्यार, इसके अंदर एकादश भाव के राहु हमें इन्वॉल्व करते ही हैं, जिसके कारणवश कभी-कभी हम अपने टारगेट से हट जाते हैं। कहने का मतलब ये बहुत सामान्य तरीके से मत लेना आप कि ठीक है हम रिलेशनशिप में नहीं आएंगे तो इसके कारणवश हमारी पढ़ाई अच्छी होगी। मैं यह कह रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा डेडिकेटेडली जब आप एक जगह पर इन्वॉल्व होते हैं किसी व्यक्ति के साथ, तो एकादश भाव का राहु आपको आपके मेन टारगेट से हटा देता है। इसी कारणवश कह रहा हूँ कि एकादश भाव के राहु का अगर फ़ायदा उठाना चाहते हो तो कहीं ना कहीं इन बातों को संभाल के रखना। किन बातों को? लव अफेयर करने में बुराई नहीं है, रिलेशनशिप में बुराई नहीं है और आपकी ज़िंदगी उसके आधार पर टिकेगी भी। लेकिन यह देखिए कि आज की तारीख में यानी यंग एज में कोई डिसीज़न तो नहीं होना ना, तो कोई डिसीज़न लीजिए भी मत। बहुत अच्छी मित्रता रखिए, बहुत अच्छा साथ निभाइए, जब डिसीज़न का समय आए तब डिसीज़न लीजिएगा। आज डिसीज़न लेके अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदल रहे हैं तो समझ लीजिए आप राहु के जाल में फंस रहे हैं। क्योंकि ये भी देखिए दर्शकों कि कितनी अच्छी क्वालिटी दी है एकादश के राहु ने, क्या कुछ भी नया सीख लेते हो। यंग एज में अक्सर कई बार लोग बातों को इग्नोर करते हैं, आप नहीं करते। आप किसी से भी कहीं पर भी किसी भी तरह से आपको लगता है ना कि यह चीज़ सीख कर हमारी क्वालिटी इंक्रीज़ होगी, आप तुरंत सीख लेते हैं। यानी बिल्कुल शर्म नहीं करते इस मामले में कि किसी से अगर हम पूछेंगे तो कोई हमारे बारे में क्या कहेगा, कहने दो जो कहेगा, आप ऐसा सोचते ही नहीं हैं। तो कितनी अच्छी क्वालिटी है। कभी-कभी यंगस्टर्स इस बारे में पीछे रह जाते हैं, पर एकादश भाव के राहु वाला यंगस्टर मतलब ही नहीं बनता कहीं कुछ ना सीखे, सब कुछ सीख के चलना है। तभी शुरू से कहता आ रहा हूँ, क्वालिफिकेशन कम हो सकती है लेकिन काबिलियत नहीं। इसीलिए एक बात और देखो दर्शकों, सामान्य तौर पर लोग अपनी गलती नहीं मानते, लेकिन एकादश भाव में बैठा हुआ व्यक्ति का राहु आपको अपनी गलती मानने के लिए मानसिक तौर पर तैयार रखता है। यानी आप बहुत जल्दी अपनी गलती मान लेते हैं, पर यह भी बात पक्की है, अगर गलत नहीं है तो लड़ते लड़ते चाहे पूरी ज़िंदगी बीत जाए फिर नहीं मानेंगे। क्यों? क्योंकि यह शक्ति भी तो राहु ही दे रहा है आपको। इसलिए अक्सर कई बार 11th house में बैठे हुए राहु को लोग गलत समझ बैठते हैं, पर आपको ऐसा नहीं करना है। और इसीलिए धीरे धीरे जब आप चीज़ों को सीखते चले जाते हैं तो 11th house का राहु आपको बहुत तरक्की देता है। यह तो मान के चलना कि आपको कहीं ना कहीं नेम और फेम ज़रूर मिलेगा, लेकिन नेम और फेम मिलने के बाद जो 11th house का राहु आपसे करवा सकता है वह मत करना। वह होता है दर्शकों, जो जिद मैंने कहा था ना बचपन में है, पर वो जिद आपके मन में ही थी, आज भी मन में ही रखना। आपकी नेचर में अगर जिद दिख गई ना तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी, यानी बहुत ज़्यादा हम्बल रहना है। जैसे जिद के लिए ही एक उदाहरण दूंगा। 11th house में बैठा हुआ राहु आपको अपने परिवार के लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार रखता है। यानी ऐसा समझिए कि कभी-कभी अपने परिवार की सुरक्षा मन में जब आती है ना आपके, तो आप कभी भी लिमिट के दायरे से भी बाहर चले जाते हो और सही और गलत की डेफिनेशन भी भूल जाते हो। अब यह है एकादश भाव का राहु लिमिट से बाहर जाकर गलत करने के लिए प्रेरित कर रहा होता है, पर यही राहु ने आपको एक्सपीरियंस दिया है ना, तो उस एक्सपीरियंस का इस्तेमाल कीजिए और उस समय थोड़ा शांत रहिए। नहीं तो क्या होगा, यह होगा कि आप किसी कानून के दायरे से बाहर जाकर जो कार्य करोगे ना, तो कानून के चक्कर में फंस जाओगे। सीधी बात कहूँ दर्शकों, एकादश भाव के राहु वाला व्यक्ति को बहुत ज़्यादा चाहने वाले लोग भी होते हैं, लेकिन मत भूलो उतने ही आपके छुपे हुए शत्रु भी हैं। वह हमेशा ताक लगाए बैठे रहते हैं कि आप ज़रा सी तो गलती करो, तुरंत आपके मान सम्मान पर उठाकर पत्थर मारेंगे। सीधा कठोर शब्द यूज़ कर रहा हूँ, कहने का मतलब आपको इस बारे में थोड़ा अलर्ट रहना चाहिए। मैंने आपसे कहा ना, आप पब्लिक इमेज ज़रूर बनाओगे अपनी, लेकिन जिस पब्लिक में आपकी इमेज हो, ध्यान रखिए ज़रा उस बात का। डर के चलने को नहीं कह रहा, पर कानून के दायरों को तोड़ने को ज़रूर मना कर रहा हूँ। हो सकता है कि आप जो करने जा रहे हैं या जिस कारण से भी आपने कुछ भी किया, उससे आप किसी का नुकसान नहीं कर रहे, सिर्फ अपने परिवार की सुरक्षा के कारण ऐसा किया, लेकिन फिर भी कानून तो तोड़ा, लॉ तो ब्रेक किया। इसके कारणवश सामने वालों को जैसे ही खबर मिलेगी आपको एक बहुत बड़े चक्कर में फंसा देंगे और मान सम्मान की बहुत ज़्यादा हानि करा देंगे।
दर्शकों, मैंने थंबनेल में ये बात इसलिए लिखी है कि जहां चाहा वहां रहा, यानी रास्ता तो आप निकाल लेते हो अपनी चाहत अनुसार, लेकिन उसके बाद ही गड़बड़ होती है। तो इसलिए थोड़ा संभल कर चलना बहुत ज़रूरी है। आफ्टर ऑल एकादश का राहु लाभ देना चाहता है लाभ स्थान पर बैठकर, लेकिन लाभ को संभालने के लिए भी बहुत कुछ चाहिए दर्शकों। इसीलिए एक और बात कहूँगा कि जैसे कि राहु अगर कहीं और बैठा है तो भी तो कुछ बातें हमें भ्रमित कर सकता है या कुछ फ़ायदे दे सकता है, कुछ नुकसान पहुंचा सकता है। तो आइए हमारी उस प्लेलिस्ट पर जो राहु ग्रह से ही संबंधित है, यानी राहु किसी अन्य भाव में बैठकर कैसा फल देते हैं उससे संबंधित बहुत ज़्यादा विस्तार में जानकारी दी गई है। तो अगर आपके किसी अपने व्यक्ति के राहु किसी कुंडली में किसी अन्य भाव में बैठे हैं तो ज़रूर देखिए उस प्लेलिस्ट पर। आने का तरीके दो ही हैं, या तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आकर लिंक के ज़रिए पहुंच जाइए। पर चैनल फिर भी सब्सक्राइब कीजिएगा दर्शकों, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो जैसा कि मैं 11th house के राहु के बारे में अच्छी बुरी दोनों बातें बता रहा हूं, तो एक और बात बताऊंगा जो आपको नहीं करनी चाहिए या आप कर बैठते हैं तो उसके कारण आपका नुकसान तक हो जाता है। कैसा नुकसान वह भी बताता हूँ। दर्शकों, 11th house का राहु अकेले चलने की काबिलियत बहुत तगड़ी देता है, यह मैं लगातार कहता आ रहा हूँ। लेकिन जैसे कि एक एक्टर होता है ना, वो डायरेक्टर की राह पर यानी डायरेक्टर के एक्शंस पर ही काम करता है। जैसा डायरेक्टर चाहता है वैसा एक्टर परफॉर्म कर देता है। बस यहाँ बैठे एकादश के राहु को ये बात पसंद नहीं आती। कहने का मतलब ये है दर्शकों, अगर आपने अपनी ज़िंदगी में किसी भी व्यक्ति को अपना निर्देशक बनाया, डायरेक्टर बनाया, यानी जो लगातार आपको डायरेक्शंस देता रहे, उसके अनुसार आप चलने लगे, अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं किया, तो तो राहु बुरी तरह से नाराज़ हो जाएंगे यहाँ बैठकर। आप यह समझिए कि उन्होंने जो आपको एक्सपीरियंस दिया, उन्होंने जो आपको अनुभव के साथ ज़िंदगी में अलग-अलग चीज़ें सिखाई और बिना शर्म करे किसी भी चीज़ को सीखने की काबिलियत दी, उसके इस्तेमाल करते हुए आपको लाभ भी दिए, मान सम्मान भी दिया, इमेज भी दिया, और अब आप क्या कर रहे हो? आप दूसरे के कारण बिल्कुल अपोजिट काम कर रहे हो, बिल्कुल ऐसा कार्य कर रहे हो जिसके अंतर्गत लोगों ने जो आपको पसंद किया अब आप वो कर ही नहीं रहे। क्यों? क्योंकि अब आप दूसरे के इन्फ्लुएंस में आ गए हो, दूसरे व्यक्ति के प्रभाव में आ गए हो, उस दूसरे व्यक्ति को इतना करीब मानने लगे हो कि उसके कारण पूरी पर्सनैलिटी छुपा दी आपने, बदली नहीं है, छुपा दिया आपने। यानी अब आपके एक्शन आपके रूल्स से मैच नहीं कर रहे हैं। तो ऐसी परिस्थिति में आप अपना इतना नुकसान करोगे कि आप सोचोगे ये क्या हो गया। वैसे तो सही मायने में बताऊं होगा क्या, ना बहुत अच्छा होगा ना बहुत बुरा होगा, यानी धन तो मिल जाएगा, पब्लिक इमेज वाली जगह भी पहुंच जाओगे, लेकिन जो सही में मान सम्मान होता है वो भी नहीं मिलेगा, तो फिर उसकी हानि भी नहीं होगी। जो सही में आपको एक इमेज कॉन्शियस बनना था, एम्बिशियस बनना था, वो सारी चीज़ें जो मिलनी चाहिए थी कुछ नहीं मिलेगा। कहने का मतलब यह रहा, सामने पकवान होंगे, खा नहीं पाओगे, बैठे बैठे बस उनको सूंघते रहना, तो क्या सूंघने से ही पेट भर जाएगा? ऐसा कर देंगे राहु आपके साथ। अगर आप मेरी बात समझ रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना कि जिन लोगों के साथ ऐसा हुआ, अगर उन्होंने सारी दूसरे व्यक्ति की बात मानी और अपने अनुसार चलना बंद कर दिया, क्योंकि दर्शकों जहां चाहा वहां रहा, इसका मतलब यह है कि चाहत आपकी होनी चाहिए, किसी और की नहीं। अगर आप किसी दूसरे की चाह पर राह ढूंढोगे ना, फिर गड़बड़ हो जाएगी। फिर एकादश भाव के राहु से खराब कोई और नहीं है। जैसे ऐसे समझिए दर्शकों कि एकादश भाव में राहु जो है ना, कई बार फील तो ये देता है कि हम बहुत जल्दी तरक्की पा जाएं। जैसा कि शुरू से कहता आ रहा हूँ, बहुत एम्बिशियस हैं, तो बहुत जल्दी फेमस होने के लिए, बहुत जल्दी तरक्की करने के लिए आपके पास कोई शॉर्टकट नहीं है। दो शब्द मत भूलना अगर आप एकादश भाव के राहु का फ़ायदा लेना चाहते हो, और वह है एक्सपीरियंस एंड फेलियर। बिल्कुल सही कह रहा हूँ, यानी इन्हीं दो शब्दों की सीढ़ियों पर पांव रखकर आगे बढ़ना है। फेलियर का स्वाद भी चखोगे आप, उसी को एक्सपीरियंस लोगे कि कैसे ठीक करना है, और फिर उस एक्सपीरियंस और फेलियर की जुगलबंदी के साथ जो तरक्की करते हो तो आपके सामने कोई टिक नहीं पाएगा। लेकिन जल्दबाजी में खेल गए जुआ, और ये जुआ हमेशा ना पैसे का नहीं होता, स्थितियों का भी होता है। यानी आर या पार की जंग में कूद गए कि अब या तो हम जीतेंगे या फिर अपनी सब कुछ ज़िंदगी गवा देंगे, तो ऐसी स्थिति में गवाओगे ही। क्यों? क्योंकि ना आपने अपने एक्सपीरियंस का यूज़ किया और ना ही अपने फेलियर्स का। एकादश भाव का कहता है राहु, इन दोनों को अपने साथ लेके चलना। यही वो दो हैं जो एक तरीके से आपके लेग्स हैं, टांगे हैं। एक्सपीरियंस और फेलियर को बेस बनाकर आगे बढ़ोगे, हार नहीं मानोगे, यानी कि हर हाल में आगे बढ़ते चले जाओगे, क्योंकि दर्शकों यही तो काबिलियत है राहु की यहाँ। इसलिए जल्दबाजी में किसी भी तरह का जुआ सट्टा कुछ मत करना, चाहे पैसे का हो, चाहे परिस्थिति का हो, चाहे एग्रीमेंट का हो, चाहे कॉन्ट्रैक्ट का हो, चाहे कोलैबोरेशन का हो, फंस जाओगे। और जिन्होंने किया बता देना कमेंट बॉक्स में, बाकी लोग तो सचेत हो जाएं। तो दर्शकों आपको मेरी बात समझ में आई होगी। मैं कहना यही चाहता हूँ कि कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में वो जो ओवर वर्ड है ना, सुनने में बड़ा सरल लगता है, लेकिन एकादश भाव का राहु कब आपको ओवर कॉन्फिडेंस पे ले जाए आपको पता नहीं लगता। तभी बार बार यह कह रहा हूँ कि जैसे प्रेम संबंधों में है, आपकी ज़िंदगी में अच्छा जीवन साथी मिलेगा, अच्छे प्रेम संबंध मिलेंगे। हो सकता है जिस व्यक्ति से आपने सबसे पहले प्रेम किया हो, कुछ हालातों परिस्थितियों के कारण वह आपके जीवन में जीवन साथी के रूप में कन्वर्ट ना हो पाए, आपको उसके कारण थोड़ी मानसिक हानि भी हो, दुख भी हो, और इसमें सामने वाले व्यक्ति की गलती भी ना हो, परिस्थितियां हों, लेकिन अगर आपने उस फेलियर के बेस पर एक्सपीरियंस नहीं लिया, कैसा एक्सपीरियंस कि अपनी लाइफ को आगे बढ़ाकर चलना है, आप वहीं बैठ गए, आपने लाइफ को वहीं ख़त्म कर लिया कि अब तो आगे ग्रो कर ही नहीं सकते हैं ज़िंदगी के अंदर, यानी अपने आप को इमोशनल फेलियर्स मानते हुए अपने करियर में भी उसका इम्पैक्ट कर दिया तो बहुत नुकसान होगा। मैं आप तभी आपको कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस की बात कह रहा हूँ, जो भी और भी तरीके से सताने वाला हूँ। जैसे कि शुरुआत से कहता आ रहा हूँ कि जहाँ चाहा वहाँ रहा, यानी राह मिलने के बाद करना क्या है। अगर आपने यह सब किया तो गलत हो जाएगा। क्या सब? जैसे कि राहु ने आपको क्या ताकत दी, बड़े से बड़े ओहदे के व्यक्ति के साथ लड़ सकते हो, अपने पॉइंट पर पूरी ज़िंदगी लड़ सकते हो, अपने पॉइंट से हटोगे नहीं, अपनी बात पर स्टैंड करने की ताकत है आप में। आप लोगों की भलाई के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए, कॉमर्शियल प्रॉफिट के लिए भी सही लड़ाई लड़ सकते हो। लेकिन जब भी लोगों का आपको साथ मिले, आप हो गए घमंडी, आपने छोड़ दिया हम्बल सिस्टम। अब आप हाथ जोड़कर नहीं खड़े होते, आप इतने गलत तरीके से बोलते हो कि सामने वाले के दिल पर जाकर चुभती है। लोगों को समझ ही नहीं आता क्या ये वही व्यक्ति है। जैसे ही आप ये सब करोगे ना, एकादश भाव का राहु भी नज़रें फेर लेगा और जो सब कुछ देना चाह रहा था या दे चुका था सब कुछ वापस। और साथ ही ये भी समझो कि आप बड़ी से बड़ी कानूनी लड़ाई लड़ सकते हो, चाहे आप पर सही इल्ज़ाम लगें या गलत इल्ज़ाम, आप कानूनी लड़ाई लड़ सकते हो। लेकिन आपको क्या करना है, एकादश भाव का राहु कहता है कि जैसे आपने कहावत सुनी होगी ना, दूध का दूध और पानी का पानी। कहने का मतलब आपकी अगर कहीं गलती है कानूनी व्यवस्था में तो उस गलती को मान जाओ। हाँ, जहां आपकी गलती नहीं है वहां बिल्कुल मत मानो, वहां लड़ाई को कंटिन्यू रखो। उससे होगा क्या, आपकी एक प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। जिस तरह की बात जो आपकी गलती थी फिर भी उस पर लड़े जा रहे थे तो किसी भी नतीजे पे नहीं पहुंचोगे, फाइनली उसका नुकसान तो उठाओगे उठाओगे। पर अगर उसके नुकसान की जगह कुछ और तरह की बातें एक्सेप्ट कर लो कि हाँ मेरी ये गलती थी, या ऐसे ऐसे कहिए, उसकी जो सज़ा मिलती है ज़िंदगी में भुगत लो।
फिर आपकी इमेज कहाँ पहुँच जाएगी आप सोच भी नहीं सकते। यानी अपनी गलतियों को मानना सीखिए। एकादश भाव का राहु ये कहता है, चाहे वो परिवार में हो, चाहे वो समाज में हो, चाहे वो कानूनी व्यवस्था में हो। और जहाँ गलती नहीं है वहाँ मत झुकिए, यह भी एकादश भाव का राहु ही आपसे कहता है। दर्शकों, इस पूरी वीडियो के अंदर यही खास बात है, क्योंकि राहु अपने भ्रमजाल में फंसाता है, लेकिन राहु ही ताकत भी देता है, बुद्धिमानी भी देता है। इसलिए जो विवाह, संतान आदि बातें हम करते हैं ना, उनको साइड में रख के यहाँ मैंने बताया है कि राहु एक्चुअली 11th house में आपसे चाह क्या रहे हैं और साथ ही कैसी राह आपको देंगे। तो जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ कि आप कहीं ना कहीं नेम, फेम, पब्लिक इमेज, लोगों का प्यार, समाज की परिस्थितियों के अनुसार अपना नाम को आगे बढ़ाना, सब एकादश भाव का राहु देना चाहता है। बस आपको विनम्र रहना है, क्योंकि एक और बात ध्यान दो, कभी-कभी यहाँ बैठा राहु अजीबोगरीब तरीके से आपकी वाणी में तब्दीलियाँ ले आता है, आपके बोलने के शब्दों में तब्दीलियाँ ले आता है। दर्शकों, अपनी बात कहोगे ही नहीं तो सामने वाले तक पहुंचेगी कैसे? लेकिन सरलता से कहना सीखो, इसलिए कह रहा हूँ, संयम शक्ति को अगर आपने बना लिया ना, तो एकादश भाव के राहु को आपने साध लिया, फिर कमाल होगा। कैसा कमाल होगा? आप देखा करो, जिनके एकादश भाव में राहु हैं वो लाइफ के दो पार्ट जीते हैं एक ही ज़िंदगी में। उनसे पूछो तो सही, वो बताएंगे आपको, कमेंट बॉक्स में बताएंगे ना कि जो लाइफ का फर्स्ट पार्ट था उन्होंने एक्सपीरियंस और फेलियर्स पे सीखा, बहुत सीखा, सबसे सीखा, कोई शर्म नहीं करी। लेकिन लाइफ का जो सेकंड पार्ट था उसके अंदर उन्होंने उन चीज़ों को अप्लाई किया, फिर वो तरक्की की राह पर बढ़ते ही चले गए। फिर वहाँ हम्बल रहे, कभी अकड़ नहीं दिखाई, कभी बहस नहीं करी, कभी बदतमीज़ी नहीं करी, सॉरी और thank you दोनों को साथ लेकर चले। तो समझ आ रही होगी आपको मेरी ये बात कि एकादश के राहु को समझना चाहते हो तो अपनी बुद्धि को समझो। बहुत ताकत है आपका अंदर, पर उसके साथ जिम्मेदारियां भी हैं जो मानसिक तौर पर बहुत आवश्यक है। पूरी वीडियो में हो सकता है आपको साइकोलॉजी लगे, लेकिन थी वो एस्ट्रोलॉजी ही। तो जिसको भी समझ में आया कमेंट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है।